नवस्कार दोस्तों स्रिष्टी दा फ्यूचर में आप सभी का स्वागत है आज हम मांचित्र की अगली क्लास लेकर आए हैं जिसमें हम आप लोगों को जांकल छोड़ा था उससे आगे लेकर चलेंगे जिसमें हमने कल आपको इंडिज परवस्रंगला के आसपास के सभी जग आए हैं दुकूं को यह इस्टेटो मेरल है य्युट एज़व मेल वेरल हां कि यह दुआ यह जो सेसे धिख राया इन्सके बीच के मेंना एक इस किस मत यहां तो क्या है आपका? Atlantic Ocean और क्या है Pacific Ocean, अर्फा Atlantic महासागा और प्रसंत महासागा, यह South में है, इसलिए South कक, अब यह क्या है? पूरा ये, पूरा उपर का चुछ छेतर है, यह यह पूरा च्छेतर है, यह संभलत रूप से हम इसको क्या बोलते हैं? पूरियो को दच्ड अमेर की म मेलगन दच्छड अमेर की छेत्र को किस से तेरा डेल फ्यूगों ये जो छेत्र है हमारा तेरा डेल फ्यूगों बोलते हैं इसको को अलग करता है तो किसको अमेरका को दच्छड अमेरका को किस से तेरा डेल फ्यूगों से अलग करता है तो दूज चीज़ें याद रखने हैं सुंदी किस-किस को कर्याक करती है Atlantic ocean को और Pacific ocean को अलग किसको करती है दच्छड अमेरिका को 13 डेल्फ यूगों से कहीं पर देखो 13 डेल्फ यूगों में किस मैप को लूब पॉलिटिकल मैप को लूब यह यह लगवव यहाँ पर क्या है अदिवास का अंतिम बिंद्व है इसको उस एसा उस ए या हाँ सौरी यह क्या है अंतिम अदिवास वाला छेतर है अद बास बाला इस्तर अब यहीं पर क्या है देखो यह क्या दिख रहा है केप ओ फॉण यह दच्छड अमेरिका का सबसे अंतिम मिंद्व है तो कुशन पूछेगा अमेरिका का अंतिमिन्द क्या है तो अमेरिका का अंतिमिन्द आपका अमेरिका का अंतिमिन्द है केप ओफ हॉर्न एक मिनट पीपीटी पर चलो यहीं पर लिख रहे हैं केप ओफ और अमेरिका अमेरिका का दच्छड बिंद। ठीक दच्छडी अमेरिका का यहीं पर एक और जगह है आपकी यह पुंटा अरे नाश यह कहा है चिली की यहाँ पर चिली का यह लाट सम पॉइंट है जहाँ पर लोग रहते हैं और यह क्या है खनिश तेल की दृष्टी से भी चिली का एक समरद भाग है यहाँ पर लेकिन क्या है समरद तो है लेकिन मतलग यहाँ का पर जो जलवा है वो इसके अनकूल नहीं इसलिए यहाँ पर उत्पादत चमता इदनी नहीं हो पाई है अब उसके बाद में देखो अर्जंटीना का यह जो छित रहें इंडी स्रंकला यहाँ पर भी है जब इंडी स्रंकला यहाँ है तो उस इंडिस रंखला में यह दो इंडिस रंखला तो यहाँ पर एक छेत्र है पैटा गोनिया का छेत्र यह क्या है पैटा गोनिया का छेत्र है यह छेत्र क्या है एक तो इंडिस प्रवस रंखला के बिश्ट चाया छेत्र में पड़ता है जिसकी वजाए से यह क्या है सुस स्थल हो जाता है तो सुस्थ के स्थल तो यहां पर कुशन बनता है जो आपका प्रेटा गोनिया का चेत्र है एक तो कहां पर रिस्तेत है अर्जेंटीना में अर्जेंटीना ठीक दूसरा यह क्या है थंडा मरुस्थल ठीक तो जैसे भारत में कौन सा है भारत में यहां पर ठीक पर ठीक पर देखो यह चेत्र है आपका पेंटोगोनिया का चेत्र है यहां यहां पर क्या है रंच एक तरीके की कृत्म खेजदी की जाती है गास की और यहां पर ही अलफा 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 गास के मैदान पाय जाते हैं गास के मैदान तो यह क्या है अब पूछेगा अलफा अलफा गास के मैदान कहां पाई जाते हैं तो यह कहाँ पाई जाते हैं अर्जेंटीना और यह किस यह को बहुत ही पुष्टिक घास होती है जो पसुओं को बहुत ही फाईदा देती है इनी अलफालपा घास के मैदानों को खित्म रूप सोवाने के लिए क्या बूलते हैं रंच एक सब्द कप्रियों किया जाता है अब फिजिकल यह तो फिजिकल है पॉलिटिकल मेप में फिर देगी है अर्जेंटीना और और वे यह दिख रहा है आ देश ऍद्री बिद्र रहेट में तो प्रेच रहेट गास अपरी पिश्द रहेट गास अपरी पार ध्रेश्थ गास है उस घासता नम क्या है फिस टे सिफ इंप पस तो अक्सा कुश्यन पूझा जाता है फ्लिए जा यह फिश्व अप आई जाता है टु 36 और पन्पास गा अगास रहत है और कैसी है समसी तोस्ट है तो यह जरूर्याद कैसी है यह सम अलाव मेंचन करें पंपाश कैसी है समसी तोस्ट है ठीक समसी तोस्ट है कहां पर अरजन्टीना और कहां पर और अर्गवे और यह क्या है कैसी है जहास है यह प्रच रहेत तो यह कभी कभी अंदर तक पूछ लेते हैं नहीं प्रकार किया तो कौन सी आपकी पंपास है देखो यहां जब यह जो औरगवे और अरजेंटीना का जो छेत्र है वो गहों के उटपादन की द्रिश्टी से भी मैतपूर छेत रहे और यहां पर साथ ही साथ जब गहों होता है तो पसपालन भी होता है तो यह मास्ट और परागवे यह देखो यह दोनों है मैंने कली आपको बताया था आप इन दोनों चीज़ों को देखते रहें यह जो अरजेंटीना है यहां पर भी ग्रान यह जो दोनों है यहां पर ग्रान चाओ नाम से क्या है एक मरस्तर पाया जाता है यहां पर है यह क्या है ग्रान च या ग्रांड चाओ ग्रांड चाओ वोलते हैं यह जो छेत्र हैं यह भी बनस्पत प्रकार के छेत्र हैं यहां पर उस्ट कडवंदी और सीतु विल्ब दोनों प्रकार की गास पाई जाती है जो बहुती मतलब पस्वों के लिए उप्योंगी होती है और यही पर क्या है यह जो इस ग्रांड चाओ का मतलब होता है हंटिंग भूम दोलब यह पहले सिकारियों की भूम रही थी लोग अपना जीवन सिकार करके ही जीवन यापन करते थी लेकिन अब इस छेत्र में क्या है यह जो छेतर है, यहाँ पर पसपालं बहुती अच्चे किस्म पर किया जाता है और उच्छत पादक्ता के पसवूम को पालं किया जाता है, गराणचाओ में ठीक यह दोनों कहा पर रहिए, गास के मेदान गराणचाओ, गास के मेदान यह आपके हैं अर्जेंटीना और प्रागमे में तिक यह जो दिख रहे हैं आपको अर्जेंटीना और प्रागमे में अब देखो बोलिविया का प्लेटी यहीं पर बोलिविया और यह क्या है ब्राजील और यह क्या है यह जो पठर दिख रहा है आपको मातो ग्रावस पठार ये जो पठार है ये भी क्या है मातो ग्रावस पठार ये एक उश्कटवंदी घास यहाँ पर पाई जाती है जो जिसे हम ब्राजील में क्या बोलते हैं कमपोस इसी पठार के आसपास एक ग्रास पाई जाती है कमपोस गास यह घास कैसी कहां पाई जाती है ब्राजील में तो कुशन पूशेगा ब्राजील में कौन सी घास पाई जाती है तो कौन सी है कमपोज गास है अब यहां पर आप देखें यह जो जगह है यह देखो आपको दिख रहा है ब्राजीलियन हाइलाइट्स यानि ग्राजील का उच्छ भूमी जो ब्राजील की उच्छ भूमी है यहांसे कई एक नदिया निकलती है एक कईह नदिया निकलती है यह देखो आपको एक नदीदेख रही होगी यह एसका नाम है साव फ्रांस को ठीक है कौन सी नदिया ये साव फ्रांस को ये लिखा भी है इस पर साव फ्रांस को ये ठीक है ये दिख रही है ये ये तो ये कहां से निकलती है ये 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 निकलती है आपकी ब्राजिलियन उच्भूमी से यही पर एक है आपकी पराना ये देखो पराना ये यहीं से निकलती है ठीक यह पराना यहीं से निकलती है औरगवे यह देखो जितनी भी यह नदिया है यह निकलती है तो यह क्या है ब्राजील का छेत्र है जब यह ब्राजील का छेत्र है तो यहां पर क्या है काफी उत्पादन के लिए अच्छी इस्तिति उत्पन कर देती है और यहाँ पर क्या है काफी उत्पादन अधिक मात्रा में होता है और काफी उत्पादन के जो भाग होते हैं उनको फेजेंडा क्या बोलते हैं फेजेंडा कहाँ पर ब्राजील में तो ब्राजील में जो आपके कई उत्पादन के ज़ो बाग रहे हैं को पहले उठा और के बाग बागान उनको एक सहर है विस्वत रेखाप लगवन अप्समी है यही पर क्या है यह दो कि सैंटूस यह जो दोनों सहर है इन दोनों टेवों यहां पर सावप वालों में क्या कॉपी का उत्पादन होता है भंडाराड होता है यहीं पर उसके क्या है Item है stop कि cento से क्या है उसको 2 सूब एविуждate सो में इसको क्या किया जाता है और आंजा तो इन दोनों सेहरों के बीच 14 चलाए गई जिसको क्या बोलते कोफी ट्रेंट तो कोफी ट्रेंट पूछ इसको फीट्रेंट किसके लिए इन दोनों के आया मतलब इनको कौफी को ले जाने और लाने के लिए तो पूछेगा कि कौफी ट्रेंग किन किन दो देसों के मद चलती है तो साओ साओ पावलो और संटोस के मद चलती है यहां पर तो को ब्राजील का सरवाद यहीं से थोड़ी उपर जागे ब्राजील की राजधानी है यह तो हम आपको बता दिये थे अब जो यह यह च्छेत रहना संटोस और साओ पावलो तो साओ पावलो च्छेत रहना यह यहां पर क्या है एक तरीके से और भी उद्द्दों का सरवाद इक विकास हुआ है इसलिए इसको क्या है सेंट पावलो को क्या बोलते हैं ब्राजील का मांचेश्टर ये क्या बोलते हैं ब्राजील का मांचेश्टर ठीक है मांचेश्टर ठीक तो ब्राजील का मांचेश्टर किसके बोलते हैं साव पावलो को ठीक अब उसके बाद में आगे चलें देखो यह है यह जो है गोआना की उच्च भूम इसका विस्तार बेन जला से लेकर पूरमें सुरिनाम और व्राहिल तक है पूरा इसका विस्तार इस भूम में विस्तार सबसे उच्च जो एंजल फॉल है ना यह एंजल फॉल बिस्व का सबसे उचा है जो फॉल एंजल फॉल है वो इसी जल प्रवाद पर इस देता है यहीं पर क्या है एक नदी है यह उपर देवाद देख रही है ना यह यह जो नदी है औरी नोको नदी औरी नोको नदी औरी नोको नदी इस नदी पर एंजल जल पात जल प्रवाद आज और सिर्वादिक उचा जल प्रवाद हो और से विस्व को सर वगेंचा जल प्रवाद ऑन सी नदी और कर पर है उसका नाम क्या है एंजल चल प्रपाथ ठीक है और यह क्या है जो औरी नोको नदी है वह आपकी कि भी मैं अटल्लांटिक महासागर में गिर जाती है और यहीं पर क्या है इस नदी वेसन में इसमें उष्कटवंदी गास के में सी लानोज Allah कौण पाए जाते हैं इसी नदी की घाटी में जो घास के मैदान पाए जाते हैं उनको क्या बोलते हैं ला लानूज कैसे हैं उस्ट कटबंदी कैसे हैं उस्ट कटबंदी घास के मैदान है इनको क्या बोलते हैं लानूज बोलते हैं ठीक है तो ये आपके इसी नदी घाटी में यहां पर देखो नेक्स्ट यह आपको जील दिख रही होगी यह जील है यह बैन जुला में इस्थित है केरविनियन सा जो केरविन सागर है उसके तट पर इस्थित है इसको मारकाओ मारकाओ जील बोलते हैं और यह दच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च की सबसे बड़ी जील है मारकाओ मारकाओ जील जील कोन सी सी हूँ फीर्य उसी तरीका से यह जो जील है मारा का य browser यह कहाँ पर है आपकी बैंव जुला मेंन रहा किरिवियन के तडप रही है एक तरीके से और यह खनैस टेल सोजन के लिए भी important छेत रहे यहां पर खनेश तेल भी पाए जाते हैं अब देखो पेरू आपका कहां पर था आप एक बार पेरू को अब पॉलिटिकल मैम में देखें यह आपका पेरू का छेतore यह ठीक यह क्या है आपका पेरू यहांपर इनडी क्वर्वस रंकला थी पूरे में हमने आपको दखाई भी थी अब यहीं से कि इसी प्रवस रंकला से एक नदी निकलती है जिसको क्या बूलते हैं हम एमेजन नदी क्या अमेजन नदी ठीक देखो यह जो नदी है यह यह क्या बूलते हैं यह कहां पर जाके गिर जाती है यह चीज़ और देखो माउथ ऑप अमेजन है गोआना की बेसिन है वहां पर यह जाके गिर जाती है और यह छेत्र किसका है पूरा अट्लंटिक महासागर का छेत्र है उत्री अट्लंटिक महासागर का छेत्र है यहां पर आके गिर जाती है तो एक तो निकलती कहां से है पेरूं से निकलती है इंडीज परवस रंकला से निकलती है और गौाना विसन में गिरती है गौना विसन किसका भाग है अट्लंटिक महासागर का भ अमेजन नदी कहां से नकलती है इंडिश परवत संखला और यह है कहां पेरू ठीक उसके बाद में किर्टी कहां है यह गवाना वेशन प्लांटिक महा सागर ठीक निकलना और यहां आप मेंसन करें गिर्णा यह दो चीजे होगे अब इसके बाद में यहां एक और बात निकल के आती है वो क्या है यह बिस की दूसरी वड़ी नदी है पहली नदी है उसके बाद इस अपवा की मतलब चित अपवाच चेत्र दो क्या होता है यह अपवाच चेत्र यह क्या है देखो कई एक नदी आ आके क्या है मर रही है यह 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 तो काफी बड़े चेत्र को यह क्या है समलित कर रही है यह नहीं कर रही है यह यह ठीक तो काफी जो पूरे चेत्र यह बहुत बड़े चेत्र को समलित करे वो उस नदी का अपवाच चेत्र होता है तो अपवाच चेत्र की दृष्टी से य इंदी क्या है अब बाँ छेत की द्रिश्टी से सबसे वड़ी नदी सबसे वड़ी नदी है अब वह छेत की द्रिश्टी से सबसे वड़ी नदी है अब देखो यहीं पर अमेजन नदी कि जो सबसे साहग नदी बड़ी सबसे मतलब यह यह नदी न तो इसकी सबसे वड़ी साहग नदी भी घुक्त तो कही एक है। टिर्गिन सबसे बड़ी हो सकता हैं पूछले कि हमेजन की सबसे बड़ी साहक नदी कौन सी है तो मैं डिन हना सबसे बड़ी सबसे बड़ी सफली साहक नदी। यह क्या है ? सबसे बड़ी साहक नदी है अब देखो इसी नदी के किनारे क्या है अमेजन के विस्वत रेखी विस्वत रेखा भी यहां से उजरती है तो अमेजन के विस्वत रेखी फन कुब्राजील में क्या बोलते हैं अमें जन के बिस्वतिय रेखिये बनों को बनों को ब्राजील में ब्राजील में सेलवास कहते हैं तो अमेजन के जो बन है उनको क्या बूलते हैं ब्राजील में सेलवास बूलते हैं अब इन्हें क्या है इन बनों को बिस्वत्रेकी बनो या अमेजन बनो को या सेलवास बनो को बिस्व का फैर भड़ा भी कहते हैं बिस्व का फैर फड़ा एकसीजन का निकात होता है एक तरही से बिस्व में ऑक्सीजन की मतलब ब्राजी उस छेत्र में ऑक्सिजन की आपूरती काफी अधिक पेमाने पर करते हैं इसलिए इसको क्या बोलते हैं बिस्तो का फैमपड़ा बोलते हैं लेकिन तब भी यह छेत्र पिछड़ा है क्योंकि यहां पर अधिक बन होने के सगन बने इन बननों में गम्मिता जब रवर्ड के पौद ब्रच को देखा गया था ठीक और यहीं से फिर सब सभी जगा क्या है रवर्ड का पौदा पहुंच गया तो जो रवर का पौदा है यह रवर प्रच को सबसे पहले सबसे पहले देखा गया तो सबसे पहले रवर का प्रच कहां देखा गया अमेजन बन महीं यह बिस्वत रेखी बनों में बिस्वत रेखी बनों को सेलवास भी कहते हैं कहां पर अमेरिकां में ठीक है अब देखो यहां पर एक संगम दिखाएंगे आपको पहले तो यहां पर देखो निक ग्रू यह क्या है निक ग्रू नदिये और किसमें आके मिर रही है अमेजन में मिर रही है तो अब देखो पॉलिटिकल मैप में जाके देखो यहां पर एक संगम है यह है इसको क्या बुलते हैं मनोश यह क्या है मनोश यहाँ पर यहाँ से निग्रो आती है और यह अमेजन आती है और यह मिलके चली जाती है तो यहाँ पर क्या है रवर का संग्रेड जो रवर होती है न उसका यह एक संग्रेड है मतलब यहाँ पर रवड को एकटा किया जाता है संग्र है केंद्र है और इसलिए यह क्या है मैनोस क्या हो जाता है इंपोर्टेंट हो जाता है रवड का एक केंद्र है मैनोस तो सहर भी पूछ लेता है कि मैनोस सहर किस देश में है तो कहां पर है ये ब्राजील में है और ये भी पूछ लेता है कि यहां पर क्या है ये ये जो किस जो मनोस जो आपका सहर है वो किंदो नदियों के संगम पर है तो निग्रो और अब उसके बाद मैं देखो यह दो यहीं पर देखे लो आप बेरी ब्राजील है यह दच्छिड अमेरिका का सबसे बड़ा देश भी है और विसमें पांच में नमबर पर सबसे बड़ा देश है उसके बाद अब देखो अब यह है यह आपको दिख रहा है और यह दिख रहा है आपको अर्जेंटीना इनके मद्द एक रियू डेल प्लाटा करके यहाँ पर यह है रियू डेल प्लाटा यह क्या एक जवारनद मुक छेतर है ठीक है इसी जवारनद छेतर में जो आपकी है ब्राजिलियन उच्भूम से निकलने वाली प्रमुक नदी उर्गवे और पराना नदी का निकास यही पर होता है परागवे जो नदी है अब यहाँ पर देखो इस मैप में देखो आप यहाँ पर आप देखें कि यह जो जितनी भी ब्राजिलियन उच्भूम से आ रही है और यहाँ पर आके यह क्या हो जाती है घर जाती है ठीक और तो यहाँ पर क्या है जो उर्गवे वह पराना नदी का निकास यहीं पर होता है और परागवे और पराना एक महतपूर परागवे क्या है पराना की एक महतपूर परागवे परागवे यह जो आ रही है पराना की एक महतपूर साहिक नदी है ठीक इसी नदी के तठपर इसकी राजदानी परागवे की राजदानी असनियन्स यहां पर रही इस्तित है जो हम कल आपको बतायते अब यह जो आपकी परागवे नदी है न यह क्या है ब्राजील और परागवे के मद सीमा बनाती है ठीक तो यह लग लिख दें यहां पर प्रागवे नदी एक तो दूसरी सबसे लंबी नदी है मेरका की दूसरी दूसरी बड़ी नदी बड़ी नदी है और प्राजील और प्रागवे के मद्द सीमा का नड़दारा ठीक के मद्द सीमा का ब्राजील और अर्जेंटीना के में और प्रागवे नदी किस-किस के मद्द सीमा का नड़दारा या राजनितिक सीमा बनाती है ब्राजील और अर्जेंटीना अर्जेंटीना के मद्द क्या बनाती है आपका राजनितिक सीमा बनाती है ठीक तो यह देखो आज हमने आपको दच्चड अमीर की महाधीब की जो बच्ची कुछी बाते थी वो हमने आज आपको बता दी इसी के साथ आज क्या है आपका यह पोर्सन दच्चड उत्री अमीर का खतम हो गया महाधीब दच्चड अमीर का महाधीब भी खतम हो गया अब नेक्स्ट क्लास में हम आपको लेक कराएंगे important अफ्रीका महादी तो आप ऐसे इस रश्टी दा फ्यूचर देखते रहिए धन्यवाद